जम्मू कश्मीर के बारा मुला में सोमवार को हुए आतन की हमले में एक SPO और CRPF के दो जवान शहीद हो गए इसमें एक जहानाबाद के रतनी फरीदपुर प्रखंट के अईरा गाउं के लाल लवकुष शर्मा है लवकुष शर्मा के शहीद होने की खबर मिलते ही उनके घर में परिजिनों का रो रोकर बुरा हाल है साथ ही आसपास के गाउं में मातम पसरा हुआ है शहीद लवकुष ने हाल ही में साल 2014 में CRPF 119 भी बटालियन जॉइन की थी वो दिसंबर में चुटी लेकर घर आये थे और जन्वरी में वापस लोटे थे रविबार रात आखरी बार उनकी पतनी अनीता और पिता सुदर्शन शर्मा से फोन बात की बात बीच में ही छोड़कर लवकुष ने पता से कहा कि कल फोन करेंगे लेकिन वो कल नहीं आया आई तो बस उनके शहीद होने की खबर षिमा होई सेंव करें सेंवाकर धूफे का सुदर्शन का थो पी flap करेंगे लेकिन अच्छा पून करेंगे ना जिसके बात फोन हैं completely पाम कि बताया कि कमपनी कमांडल पूर रहे हैं से लोप शर्मा एसाइस हो गया है कि अधन्य आधिम्त आधिम्हादी हम लाने सही हो गजा अभी क्या चाहते हैं च्वाद का मांगरते हैं इस तरगास क्या करने साइड़ अ अब लड़का है, वो लड़की है, उनको कब, अभी तोन है हमारा तो कोई है नहीं, बड़ा बाइते पाले, इस्पार कर गए एक महीने पाले, अभी एक लड़का साहरा था, वो भी चलाए है, हम तो पुरा तूटवा है दिसे, अभी बोलने की मोड़ने भी नहीं है, उनका सब्सक्राइक है। आवराफ उसी चाटिया लेगिया आवाया है। कभ आया थे यहां पर छुटी पर का पर चुटी पर चमर अपस मुझा ने कहा लगा Хै शुटी पर खार कि तर किपने के छुटी पर जोगा ना है। बर्वाट गवाट जाच रिल्ट जोगा है। पहरा चाच्छो हो के मरला परिगा है को खाफ़सस्य पहते है, को канал क्या वोट्ट्न से काफ़ा है सरकारों को परिबात नहीं दे सकता है बाइट सुदर्शन शर्मा जिसके बाद पिता लाचार महसूस कर रहा है कि इन बूरे कंदों से कैसे अपने जवान बेटे को कंदा देगा वही दो छोटे छोटे बच्चों को तो ये भी नहीं पता कि उनके पापा अब कभी छुटी में घर नहीं आएंगे ऐसे में शहीद की पत्नी की रो रोकर हालत खराब हो गई है उसका आरोप है कि कोई भी सरकार उसके पती को वापस नहीं ला पाएगी न्यूस डेस्क